SAIL का IISCO स्टील प्लांट अपने प्लांट के साथ साथ आसपास के क्षेत्र तथा वहां रहने वाले लोगों के विकास के लिए कई कार्य करता आ रहा है। इस क्रम में गत 5 मार्च 2022 को कन्फ्लुएंस में कौशल विकास प्रशिक्षण का शुभारंभ किया गया। कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत beautician, tailoring, general duty assistant एवं फ्लेबोटॉमी सहित कुल चार पाठ्यक्रम की शुरुआत की गई, जिसमें छह महीने तक ISP के आसपास रहने वाले लगभग 160 आर्थिक और सामाजिक रूप से कमजोर अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में रामकृष्ण मिशन आश्रम आसनसोल के सचिव Shri Somatmanand ji Maharaj, officiating ED P N A Shri Anup Kumar, Burnpur महिला वॉलंटियरी समाज की vice president Shrimati Rekha Singh, vice president Shrimati Nisha Srivastava, CGMTS Shri Debabrata Ghosh, CGM P and A Shrimati Sushmita Roy, CEO Peerless Academy Shri Kalyan Debnath, अन्य वरिष्ठ अधिकारीगण एवं आसपास के ग्रामीण भी उपस्थित थे। इस कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम का आरंभ रामकृष्ण मिशन के स्वामी सोमात्मानंद जी महाराज एवं श्री अनूप कुमार ने दीप प्रज्वलित कर किया। इनके साथ श्रीमती रेखा सिंह, श्रीमती निशा श्रीवास्तव, श्री देवव्रतो घोष, श्रीमती सुष्मिता रॉय ने बारी बारी से दीप प्रज्वलित किया। कौशल विकास प्रशिक्षण का छह माह का पाठ्यक्रम IISCO इस्पात संयंत्र के सीएसआर विभाग के तत्वाधान में बर्नपुर महिला वॉलंटियरी समिति एवं बर्नपुर अस्पताल के सक्रिय सहयोग से पीयरलेस स्किल एकेडमी द्वारा बर्नपुर के निवेदिता इनक्लेव और छोटा दिघेरी के जम्बो हॉस्पिटल के प्रांगण में संचालित किया जाएगा। अपने अध्यक्षीय उद्बोधन में श्री अनूप कुमार ने कहा कि ISP के सानिध्य में रहने वाले आर्थिक एवं सामाजिक रूप से वंचित लोगों के सर्वांगीण विकास में संसाधनों की कमी होने नहीं दी जाएगी, बशर्ते गैर सरकारी संस्था समुचित प्रस्ताव ISP प्रबंधन के समक्ष रखे। रामकृष्ण मिशन आश्रम आसनसोल के सचिव श्री सोमात्मानंद जी महाराज ने स्वामी विवेकानंद के जीवनी के कई प्रसंगों के उदाहरण देते हुए कहा कि स्वयं पर विश्वास होना अति आवश्यक है। साथ ही साथ शिक्षा के महत्व को रेखांकित करते हुए उन्होंने कहा कि शिक्षा व्यक्ति के अंदर संपूर्णता लाती है। इस अवसर पर पीयरलेस एकेडमी के सीईओ श्री कल्याण देवनाथ, बर्नपुर अस्पताल के CMO doctor Sanjay Chaudhary, CGM नगर एवं सेवाएं श्री देवव्रतो घोष, सीजीएम क्रमिक एवं प्रशासन श्रीमती सुष्मिता रॉय सहित कई वक्ताओं ने भी अपने विचार रखे। इस कार्यक्रम का सफल संचालन सीएसआर विभाग की सुश्री सुदेशना मुखर्जी एवं पीयरलेस एकेडमी के श्री मैत्रेय वसु ने किया। कार्यक्रम के अंत में धन्यवाद ज्ञापन सीएसआर विभाग के वरिष्ठ प्रबंधक श्री दिनेश कुमार ने दिया। उल्लेखनीय है कि सभी अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण के पश्चात भारत सरकार के स्किल इंडिया परियोजना के अंतर्गत प्रमाण पत्र भी दिए जाएंगे, जिससे कि वे पूरे भारतवर्ष में रोजगार के अवसर तलाश कर पाएंगे।